राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आज मैं आपको पोपा बाई की एक पौराणिक कहानी सुनाने जा रही हूँ। कहानी सुनने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल जरूर प्रेस करें ताकि मेरे आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और अगर आपको कहानी अच्छी लगे तो कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्णा जरूर लिखें। धन्यवाद। कहानी इस प्रकार है। एक बार एक पोपा बाई थी, वह अपने भाई भाभी के साथ रहती थी। जब उसकी शादी की उम्र हुई तो उसके भाई भाभी ने उसके लिए लड़के देखने शुरू किए, लेकिन पोपा बाई ने शादी करने से इनकार कर दिया। उसने अपने भाई भाभी से कहा कि आप जंगल में मेरे लिए एक झोपड़ी बना दो, मैं अपनी बाकी की ज़िंदगी वहीं भक्ति करके बिताऊंगी। तब उसके भैया भाभी ने जंगल में उसके लिए एक झोपड़ी बनाकर दे दी। तब पोपा बाई गांव के लोगों की भेड़ बकरियां और गायें चराती थी और बदले में उसे जो ग्वाली मिलती थी उसी से वह अपना गुजर बसर करती थी और खाली समय में पूजा पाठ किया करती थी। एक बार की बात है, एक राजा उस जंगल में शिकार करने आया। राजा रास्ता भटक गया था और वह उसी स्थान पर पहुंचता है जहां पोपा बाई की झोपड़ी थी। राजा ने मन ही मन सोचा कि इस घने जंगल में अकेला कौन रहता होगा। तब वह झोपड़ी के पास गया और दरवाज़ा खटखटाता है। कई बार खटखटाने पर अंदर से पोपा बाई बोली, कौन है झोपड़ी के बाहर? तब राजा ने कहा, मैं राजा हूँ। तब पोपा बाई ने कहा, आप जो भी हैं, जहाँ से भी आए हैं, आप वापस वहाँ चले जाइए। राजा ने कहा, दरवाज़ा खोलो। पोपा बाई ने कहा, मैंने पराये पुरुष का मुंह ना देखने की सौगंध खाई है। लेकिन राजा नहीं माना। राजा ने कहा कि मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। पोपा बाई ने कहा, मैंने अपना पूरा जीवन ब्रह्मचर्य का पालन करके बिताने का निश्चय किया है, आप यहाँ से चले जाइए। लेकिन राजा ने दरवाज़ा तोड़कर पोपा बाई को ज़बरदस्ती महल में ले आता है। वहाँ राजा की और भी रानियाँ थी। पोपा बाई ने राजा को शाप दिया कि हे राजा, इसी वक्त तेरा राज्य और तू नष्ट हो जाएगा। तभी राजा का राजपाट मिट्टी में मिल जाता है। तब सभी रानियां बोली कि राजा जी, आप इसे वापस वहीं छोड़ आइए जहां से इसे लाए थे। तब राजा पोपा बाई को वापस छोड़ने जाने लगा। तभी वहाँ पाप की नदी आ जाती है जिसमें राजा डूब कर मर जाता है। तो पोपा बाई को लेने यमलोक से खुद धर्मराज जी देव विमान लेकर आते हैं और धर्मराज जी उसे यमपुरी के पास ले आते हैं और वहाँ एक पोपा बाई की नगरी बसा देते हैं, जहाँ पोपा बाई के लिए स्वर्ण का सिंहासन लगाया हुआ था। उसके बाद एक साहूकार व साहूकारनी मरने के बाद धर्मराज जी के पास पहुँचते हैं। धर्मराज जी ने कहा कि साहूकार, आप दोनों मेरे द्वार तक तो आ गए हैं, लेकिन इसके आगे आप नहीं जा सकते, क्योंकि आप दोनों ने पोपा बाई की बात नहीं सुनी है। तब वो दोनों बोले कि धर्मराज जी, ये क्या होता है, हमें पूरा बताइए। तब धर्मराज जी ने कहा कि जो इंसान धर्मराज की कहानी सुनता है लेकिन उसके साथ पोपा बाई की कहानी नहीं सुनता है तो उसका मोक्ष नहीं होता, उसकी मुक्ति नहीं मिलती, उसको पोपा बाई की नगरी में प्रवेश भी नहीं मिलता। इसलिए मैं तुम्हें वापस धरती पर भेजता हूँ। तुम सात दिन तक पोपा बाई की कथा सुनना, उसका उद्यापन करना, उसके बाद ही तुम्हें लेने यमदूत आएंगे। तब साहूकार और साहूकारनी दोनों पति पत्नी को धर्मराज वापस धरती पर भेज देते हैं और धरती पर आकर दोनों साहूकार पति पत्नी पोपा बाई की कहानी सात दिन तक सुनते हैं। लेख राय राय रो और राज पोपा बाई रो, लेख राय राय रो और राज पोपा बाई रो। इस तरह सात दिन तक इसकी कहानी सुनते हैं और सात दिन के बाद उसका उद्यापन करते हैं। उद्यापन में दो कांसे के कटोरे लेने चाहिए। एक कटोरे में काले तिल और एक कटोरी में राई, पांच कपड़े दक्षिणा के रूप में एक ब्राह्मण को देने चाहिए। साहूकार पति पत्नी ने ठीक ऐसा ही किया और इसके बाद ही उनकी मुक्ति हुई और उनको मोक्ष मिला। आज मैंने आपको पोपा बाई की कहानी सुनाई। अगर आपको ये पसंद आती है तो अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके पुण्य कमाएं। धन्यवाद।